हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं, देखेंगे कि आपके जो पार्टनर हैं वो क्या सोच रहे हैं आपके बारे में अभी फ़िलहाल, और SEXUALLY वो क्या सोच रहे हैं ये हम फोकस करने वाले हैं। ठीक है, SEXUALLY आपके पार्टनर क्या सोच रहे हैं आपके बारे में, क्या फील कर रहे हैं, क्या कुछ है आ, उनकी एनर्जी यानी कि हिडन फीलिंग्स भी देखेंगे हम। ठीक है, तो आज की रीडिंग हमारी कुछ इस प्रकार से रहने वाली है। सो, चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट, देखते हैं कि क्या कुछ है उनकी सेक्सुअल डिज़ायर्स आपके लिए। ओके, सो फोकस कीजिएगा आप मेरे व्यूवर्स। ये रीडिंग उन सब लोगों के लिए होगी जो लोग कांटेक्ट में हैं, जो लोग नो कांटेक्ट में हैं या लेस कांटेक्ट में हैं। आप अपने पार्टनर के बारे में जानना चाहते हैं, चाहे वो आपके क्रश ही क्यों ना हो, लेकिन सेक्सुअल डिज़ायर्स को हम देख रहे हैं। सो आप जिसके लिए भी देखना चाहते हैं उसके लिए आप देख सकते हैं। ठीक है, जेंडर स्पेसिफिक रीडिंग नहीं है ये। ओके, गाइड करें एंजल्स, मुझे गाइड करें angels, universe, ancestors. Okay, guide करें angels. Okay, okay, boundaries, the destroyed masculine. मुझे लगता है कार्ड्स को मैं इधर रखूँगी तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। Okay, okay, creativity, love and है the destroyed feminine. Okay, bottom of the deck है the divine masculine.
ओके, इमोशनल फ्रीडम का कार्ड है। सो, यहाँ आप लोग देख सकते हैं ये कार्ड जो कि आपके पार्टनर की हायर एनर्जी को बता रहा है। ऐसा दिख रहा है कि आपके जो पार्टनर है ना, आपको लेकर के, देखिए ये पर्सन मस्कुलिन एनर्जी में है तो जाहिर सी बात है कि ये पर्सन को गुस्सा बहुत आएगा। ये काफ़ी पावरफुल पर्सन है और इनकी नज़रें काफ़ी तेज़ हैं। ऐसा लगता है कि आपके झूठ को ये पर्सन फटाक से पकड़ लेते हैं और आपको कंट्रोल में रखना भी चाहते हैं ये पर्सन, ठीक है। इनको झूठ बोलना बिल्कुल पसंद नहीं है और झूठ सुनना भी पसंद नहीं है, बिल्कुल भी नहीं। काफ़ी डीप लेवल पे सोचना आपके पार्टनर की एनर्जी में दिख रहा है। आपके पार्टनर काफ़ी डीपली सोचते हैं, काफ़ी डीपली, जो आप शायद सोच नहीं सकते हैं। आपकी सोच जहाँ पे ख़त्म होती है, आपके पार्टनर की सोच वहीं से स्टार्ट होती है, ठीक है। काफ़ी पैनी नज़र है इनकी। आपके पार्टनर जो है ना, देखिए ये जो पर्सन है काफ़ी कंट्रोलिंग तो है ही, साथ ही साथ ये पर्सन सेक्सुअल भी काफ़ी ज़्यादा है। यस, ये पर्सन काफ़ी रोमांटिक है, बट ये पर्सन को दिखाना, शो करना बिल्कुल भी पसंद नहीं है उतना। जब सेक्सुअल होना है, जब इंटीमेसी चाहिए तो बस चाहिए, चाहे आप जिस भी मूड में हो, उनको कोई मतलब नहीं है। होता है ना कि हमारा मूड करता है नहीं करता है, कोई लेना देना नहीं है, बस मेरा मूड कर रहा है ना, बस काफ़ी है, ठीक है। सो वो चीज़ें जो है ना मुझे यहाँ पे ख़ास तौर से दिख रही हैं आपके कार्ड्स में। मुझे आपके पार्टनर के अंदर ख़ास तौर से नाइट के टाइम में सेक्सुअल डिज़ायर्स ज़्यादा मैं देख पा रही हूँ। मुझे ऐसा फील होता है कि आपने कहीं ना कहीं अपने पार्टनर को मना कर दिया है। जो फीलिंग्स इनकी हैं, जो SEXUAL FEELINGS इनकी हैं, सिर्फ सेक्सुअल रिलेशनशिप आपको नहीं चाहिए। यहाँ पे दिख रहा है कि आपको एक हेल्दी रिलेशनशिप चाहिए, आपके पार्टनर को भी चाहिए, बट मुझे ये दिख रहा है कि कहीं जो आप एक्सपेक्ट करते हो, आपके पार्टनर नाइट के टाइम में कॉल करते होंगे, जब भी बातें होती होंगी या अभी भी बातें होती हैं, तो ये ज़्यादातर बातें सेक्सुअल होती होंगी। यहाँ पे ऐसा फील होता है कि आपको उस तरीके का जो है ना नहीं चाहिए। आप चाहते हो कि ये पर्सन आपका सबसे पहले ट्रस्ट जीते, उसके बाद आप इनको सब कुछ दे दोगे, इनके ऊपर सब कुछ आप लुटा दोगे, ठीक है। ये पर्सन की फीलिंग्स हैं आपके लिए, लेकिन पहले क्या है इनके लिए वो चीज़ें हैं और उसके बाद से इमोशंस हैं। ये पर्सन को पता है कि आप भी जो है इस रिलेशनशिप में आना चाहते हो या इनके साथ आना चाहते हो, उसी तरीके से आना चाहते हो जिस तरीके से इनके अंदर पैशन है। लेकिन कहीं ना कहीं ये जो पर्सन है ये फील करते हैं कि आप जो है ना आ, डरते हो कि ये पर्सन आपको धोखा दे देंगे, ठीक है। ऐसा फील होता है जैसे कि आपको चाहिए, ठीक है, आपको चाहिए, आप सब कुछ देख रहे हो इनके साथ, एक हैप्पी फैमिली देख रहे हो, एक माइंडसेट अच्छा खासा देख रहे हो, ग्रोथ देख रहे हो, मेहनत देख रहे हो, सब कुछ देखा है आपने इस पर्सन के अंदर, एक मैच्योर पर्सन देखा है आपने, लेकिन फिर भी आप इनके ऊपर ये चाहते हो कि ये पर्सन सबसे पहले आपका दिल जीते, ठीक है। सो मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि ये पर्सन उन सारी चीज़ों को जो है ना चाहते हैं कि ये पर्सन उन सारी चीज़ों को करे, ठीक है, आपको खुश करने के लिए करे, लेकिन ये पर्सन को वो बाद में करना है, पहले नहीं करना है। ये पर्सन की फीलिंग्स ऐसी हैं सेक्सुअल को लेकर के कि जब आप इनको नहीं देते हो वो चीज़ें, आपके पार्टनर को काफ़ी अकेलापन होता है, काफ़ी अकेलेपन में आ, वो चीज़ें जो है ना इनको देखनी पड़ती हैं, सरवाइव करना पड़ता है। मुझे ऐसा फील होता है जैसे कि इनको लगता है कि आपने इनको चीट कर दिया, आपने इनके जो मेहनत है इसके ऊपर पानी फेर दिया। काफ़ी पेन होता है आपके पार्टनर को जब आप इनसे आ, बोलते हो कि नहीं, आ, कोई बहाना बना देते हो या जिस भी तरीके से आप इनको टाल देते हो, इनकी फीलिंग्स, इनकी इमोशंस कोई कदर नहीं करते हो, सो इनको काफ़ी बुरा लग जाता है कि अरे उसने मेरे इमोशंस को, मेरी फीलिंग्स को मतलब नहीं समझा, नहीं फील किया, नहीं आ, सारी कुछ चीज़ें की, उसने मेरे इमोशंस, मेरी फीलिंग्स की कोई कदर नहीं है। ये पर्सन उस वे में सोचने लगते हैं और इनको काफ़ी तकलीफ़ होने लगती है। यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि ये हर तरीके से जो है ना आपको पाना चाहते हैं। ये तो मुझे दिख रहा है कि ये हर तरीके से जो है ना आ, आपको पाना चाहते हैं, लेकिन मैं ये भी देख पा रही हूँ जैसे कि आपके पार्टनर जो भी चीज़ें करते हैं, ठीक है, ये पर्सन कहीं ना कहीं दिल से करने की चाहत रखते हैं, ठीक है, दिल से करने की चाहत रखते हैं, लेकिन वो चाहत इनकी पूरी आ, नहीं हो पाती है। मैं यहाँ पे यही देख पा रही हूँ कि ये जो पर्सन है ना आ, हर तरीके से जो है ना टूट जाते हैं, ना फाइनेंस ना करियर, किसी में इनका वर्क मतलब कुछ भी नहीं कर पाते हैं ये पर्सन। ऐसा लगता है कि जैसे कि ये पर्सन को अलग सा लगता है कि अरे यार मैं कहाँ फंस गया, या क्या ये रिलेशनशिप सही नहीं हो सकता, क्या डिवाइन नहीं चाहती है, एंजल्स नहीं चाहते हैं। कहीं ये पर्सन जो है ना बहुत निगेटिव वे में ये पर्सन सोचते हैं। जब आप इनको वो चीज़ें या फिर कहें तो अपनी बाउंड्रीज़ बताते हो कि देखो मैं ये नहीं चाहती, मैं वो नहीं चाहती, आ, मैं चाहती हूँ कि पहले तुम ये करो फिर हम दोनों ये रिलेशनशिप बनाएं। सो कहीं ना कहीं इससे जो है ना आपके पार्टनर चिढ़ जाते हैं। मैं यहाँ पे बहुत अच्छी तरीके से देख पा रही हूँ कि आपके पार्टनर इस रिश्ते को जो है ना बहुत ही डीप समझना चाहते हैं, डीपली समझना चाहते हैं, लेकिन इनको वो सब मिलने के बाद समझना चाहते हैं। ये पर्सन को ऐसा लगता है कि जैसे कि सारी दुनिया तो उसी में है, ठीक है, सारी दुनिया तो उसी में है, सबको तो वही चाहिए, तो आज या फिर कल तो मेरा ही होगा, तो आज क्यों नहीं, ठीक। सो, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर को जो है ना आ, मतलब आपके पार्टनर को ये लगता है कि आप शायद इनको गलत समझ रहे हो या आ, गलत वे में ले रहे हो। कहीं ना कहीं आ, आपके पार्टनर को ये लगने लगा है या ये लगता है कि आप दूसरों की तरह इनको समझते हो, या आप जो है ना, देखिए ये पर्सन जो है ना छुप छुप करके मिलना या कहें तो एक ऐसा इंटीमेसी चाहते हैं जिसका पता किसी को ना चले, इनके दोस्तों को भी पता ना चले। ये पर्सन किसी को नहीं बताएंगे। ये पर्सन ने ये भी बोला है कि नहीं मैं किसी को नहीं बताऊंगा या बताऊंगी, ठीक है। सो ये पर्सन एकदम से इंटीमेसी चाहते हैं, छुपके चुपके सब कुछ करना चाहते हैं ये पर्सन, चुपके चुपके ले। और इसी चीज़ पे जो है ना आपको गुस्सा आता है कि क्यों क्यों, है ना। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि यस आप अपने पार्टनर को लेकर के श्योर नहीं हो, क्योंकि इनके इस बिहेवियर से कहीं ना कहीं आप परेशान रहते हो, आपको डाउट होने लगता है कि ये पर्सन भी उसी तरीके से है, यूज़ एंड थ्रो वाला, है ना। लेकिन ये पर्सन के दिल में है फीलिंग्स आपके लिए, प्यार है, एक ट्रू अटैचमेंट है, एक uh, जो कह सकते हैं जो प्यार होना चाहिए वो है, ठीक है। लेकिन आपको यहाँ पे तकलीफ़ होती है सोच करके, यहाँ पे आपको तकलीफ़ होती है देख करके, क्योंकि आप जब अपने पार्टनर का रिएक्शन देखते हो ना, जब आप मना करते हो कि नहीं मुझे इन सारी चीज़ों में कोई इंटरेस्ट नहीं है, तो आपके पार्टनर आपसे बात तक नहीं करते हैं।
बिल्कुल भी बात नहीं करते हैं ये पर्सन। और उस समय आपको और ज़्यादा तकलीफ़ होती है और ज़्यादा दर्द होता है। मुझे यहाँ पे ऐसा दिख रहा है जैसे कि आपको लग जाता है, आपको लगता है कि हाँ ये पर्सन जो है, कभी लगता है कि बहुत अच्छा है, बहुत केयर करता है, बहुत इसे दे देना चाहिए या इसके साथ जो भी करना है कर लेना चाहिए, लेकिन फिर दूसरे ही पल अगर आप मना करते हो तो ये पर्सन का अलग रूप देखने को मिल जाता है आपको। सो इस वजह से आप समझ जाते हो कि ये पर्सन जो है ना मेरे साथ टाइम पास तो नहीं कर रहा है, ठीक है, क्योंकि आपको लगता है कि ये पर्सन आपका जो है ना टाइम पास कर रहा है। कभी-कभी आपको लगता है, दिल से लगता है कि ये पर्सन आपको टाइम, आपको जो है ना धोखा दे देगा, ये इंटीमेट हो करके आपके साथ इंटीमेसी करके जो है ना ये आ, मतलब आपको बहुत अच्छे तरीके से चीट कर जाएगा ये इंसान, ऐसा लगता है आपको। क्योंकि दुनियादारी है भाई, किसी के ऊपर ट्रस्ट थोड़ी कर सकते हैं। और वैसे भी 99% लड़के ऐसे होते हैं, आ, लड़के लड़कियां ये नहीं करूँ बट ज़्यादातर <laughs> लड़कों के बारे में मैंने रीड किया हुआ है, ठीक है। मैं किसी के ऊपर इल्ज़ाम नहीं लगा रहा हूँ, सो सॉरी अगर किसी को हर्ट हो तो आ, कि <clears throat> physical relation के बाद जो है ना बहुत कम चांसेस होते हैं कि आपसे वो पर्सन शादी करे, ठीक है। सो ये है। सो, उस वजह से आप भी कहीं ना कहीं डरते हुए दिखाई दे रहे हो। सो, चलिए कुछ और कार्ड्स देखते हैं। गाइड करें एंजल्स, यूनिवर्स, एंसेस्टर्स, क्या सोच रहे हैं इनके पार्टनर। नाइट ऑफ वॉन्ड्स, बाप रे, पैशन बहुत ज़्यादा है आपके पार्टनर में, बहुत पैशन है एकदम से, जो कहता है ना कि जैसे कूट कूट के पैशन भरा है कि भाई मुझे चाहिए चाहिए, सो मुझे चाहिए, वो वाला जो है ना पैशन मुझे नज़र आ रहा है, ठीक है। सो uh, मुझे ऐसा लगता है जैसे कि आप अपने पार्टनर के दीवाने हो, एकदम से पूरी तरीके से दीवाने हो, और ऐसा लगता है जैसे मतलब आपके पार्टनर जो है ना आपके प्यार में एकदम पगला गए हैं। <laughs> ठीक है, मैं आपको यही कहूँगी क्योंकि यहाँ पे जो अट्रैक्शन पावर मैं देख पा रही हूँ आपके लिए, जो फिज़िकल इंटीमेसी की चाहत मैं देख पा रही हूँ, ठीक है, आपके पार्टनर के अंदर काफ़ी हाई एनर्जीज़ हैं, काफ़ी हाईली यहाँ पे दिखता है जैसे कि आ, आपके पार्टनर जो है ना दिन रात ज़्यादातर विजुअलाइजेशन वही करते हैं, और नाइट के टाइम में जब ये पर्सन अपने काम से फ्री होते हैं ना, सो इनका वही होता है कि आ, आ, वही होता है कि ये जो पर्सन है ना काफ़ी ज़्यादा डीपली आपके लिए फील करने लगते हैं और काफ़ी ज़्यादा डीपली एक फिज़िकल इंटीमेसी की चाहत इनकी होने लगती है, ठीक है। और काफ़ी पैशनेट हो जाते हैं आपके पार्टनर, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि यस, काफ़ी पैशनेट फील करने लगते हैं आपके पार्टनर, ठीक है। सो ये दिख रहा है। ओके, डेविल की एनर्जी, मैंने कहा ना इनकी एनर्जी ही ऐसी है, फिज़िकल एकदम से जैसे कि दीवाने हैं आपके, ठीक है। सो आ, मुझे यहाँ पे आ, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आ, आप जो है ना आ, आपके जो पार्टनर हैं एकदम से जैसे कि आ, ऐसा लगता है जैसे कि आप को लेकर के इनका एक नशा है, अलग सा नशा है, जिसे कहते हैं ना कि वो नशा ख़त्म ही नहीं हो रहा है। जैसे कि दो घूंट मार लिया और वो नशा चढ़ गया सो चढ़ गया, है ना, तो आपका नशा है, ठीक है। आ, ऐसा लगता है कि आ, आप में जो है ना, मतलब आपने इनके ऊपर जादू छा दिया है, अपना जादू एकदम बिखेर दिया है कि भाई तुम चाहिए तो चाहिए, और एक टाइम नहीं चाहिए, बार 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 चाहिए। जब भी हो सकता है कि अगर कुछ लोग फिज़िकल हुए भी हैं तो काफ़ी हार्ड लेवल पे जो है ना यहाँ पे दिख रहा है मुझे कि यस आपके पार्टनर के अंदर काफ़ी हार्ड लेवल की एनर्जी दिखाई दे रही है, ठीक है। सो यस, ओके, स्ट्रेंथ, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि देखिए आपके पार्टनर जब भी आ, आपको देखते हैं तो कहीं ना कहीं आ, अपना कंट्रोल खो बैठते हैं और आ, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि कंट्रोल खो देना और फिर से एकदम से डीपली एकदम से इन्वॉल्व हो जाना, वो दिख रहा है मुझे। काफ़ी अच्छी एनर्जी है, काफ़ी प्यारी एनर्जी है। ऐसा लगता है जैसे कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में जो मोहब्बत है वो मोहब्बत एकदम से एक हाई लेवल की है। देखो आपको देख करके, आपकी खूबसूरती को देख करके और आपके अट्रैक्शन को देख करके जब भी जो भी आप ड्रेसेस कैरी करते हो ना, उसमें किसी भी किसी भी ड्रेस में आप बहुत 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 प्यारे लगते हो, बहुत प्यारे लगते हो और वही प्यार मोहब्बत इनके दिल में जग जाता है, ठीक है। सो वो एनर्जी मुझे काफ़ी अच्छी तरीके से दिखाई दे रही है। ऐसा लगता है जैसे कि आप में जो है ना इनको पूरी दुनिया दिखाई देती है और आप में इस पर्सन को कहीं ना कहीं वो प्यार मोहब्बत हर एक चीज़ जो है ना आप में कहीं ना कहीं ये पर्सन देखते हैं। थ्री ऑफ वॉन्ड्स, आ, मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि आ, आपके पार्टनर उस दिन का इंतज़ार कर रहे हैं आ, जो है आ, आप जब आप जो है ना आ, आप इनको आ, वो प्यार वो मोहब्बत देने के लिए रे, रेडी हो जाओगे। ये पर्सन जो है ना यहाँ पे इंतज़ार भी करते हुए दिखाई दे रहे हैं। ऐसा लगता है जैसे कि इंतज़ार में है, इंतज़ार में बस बैठे हैं कि रहना बीती जाए ना। <laughs> सो काफ़ी काफ़ी अच्छी एनर्जी है और काफ़ी प्यारी एनर्जी है। काफ़ी ऐसा लगता है ना जैसे कि आ, जैसे कि आपको लेकर के एकदम इनके दिल में आ, जैसे ख्वाब पल रहे हैं और कहीं ना कहीं है इनके दिल से अटैचमेंट है, इनके दिल से अटैचमेंट है आपको लेकर के। और मैं ये भी देख पा रही हूँ जैसे कि आपके पार्टनर एक प्यारी सी एनर्जी को मैनिफेस्ट कर रहे हैं कि कम से कम ये सारी चीज़ें आपके दिल से निकल जाए और आप इनको ऑर्डर दे दो कि यस चलो ठीक है, मैं तुम्हारी बातें मान लेती हूँ या मान लेता हूँ। ये वाली चीज़ें मुझे नज़र आ रही हैं। Page of pentacles, yes fantasies काफ़ी ज़्यादा हैं, लेकिन साथ ही साथ ये पर्सन जो है ना आपके साथ घूमना भी चाहते हैं, आपको कहीं लेके जाना चाहते हैं। थोड़ा ये कमिटमेंट लेट से देंगे, ये पर्सन को लगता है कि कमिटमेंट की बातें अभी ना करें तो ही ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि कमिटमेंट जो है ना बहुत स्ट्रॉन्ग सी कमिटमेंट देनी है आ, आपको। और इतनी जल्दी ये पर्सन शादी नहीं कर सकते हैं, इतनी जल्दी जो है कमिटमेंट नहीं दे सकते हैं, शादी के बंधन में बंधना नहीं चाहते हैं ये पर्सन अभी, ठीक है, क्योंकि इनको अपना करियर भी बनाना है, अपनी लाइफ में आगे होना है, स्टेबल होना है, स्टेबिलिटी चाहिए अभी भी और सक्सेस चाहिए अभी भी और। सो, आपकी पार्टनर कहीं ना कहीं इन सारी चीज़ों के ऊपर थोड़ा सा आ, मतलब इनको इंटीमेट तो होना है बट शादी नहीं करनी है अभी। सो, ये रिस्क है मेरे ख्याल से, तो ये रिस्क बहुत बड़ा रिस्क है। मुझे नहीं लगता है कि अगर आप लोग इस तरीके के रिलेशनशिप में हैं, इस तरीके की सोच है आपके पार्टनर की, तो आपको इनके साथ ऐसा कुछ करना चाहिए, बिल्कुल भी नहीं। आ, तुम सक्सेस होना चाहते हो तो सक्सेस के बाद ही सब करो, ठीक है, ये ऐसा बोलो आप, क्योंकि यहाँ पे मुझे नज़र आ रहा है कि ये पर्सन जो है ना, किसी का दिमाग कब घूम जाता है किसी को पता नहीं होता है, तो किसी के ऊपर इन सारी चीज़ों के ऊपर ना ट्रस्ट नहीं करना चाहिए मेरे ख्याल से। तो मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि ना, ठीक है। सो, आगे क्या करना चाहिए आपको, इस रिलेशनशिप में रहना चाहिए या नहीं रहना चाहिए? मुझे लगता है कि आप लोग के मन में ये चल रहा होगा। सो, चलिए देखते हैं कि आपको इस रिलेशनशिप में रहना चाहिए या नहीं रहना चाहिए। गाइड करें एंजल्स, यूनिवर्स, एंसेस्टर्स, गाइड करें एंजल्स, यूनिवर्स, एंसेस्टर्स।
Okay, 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 Knight of Pentacles, okay, Wheel of Fortune, Two of Swords and Judgment. So, uh, मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है आप लोगों के लिए कि देखिए यहाँ पे आपको भी डिसीज़न लेना काफ़ी मुश्किल हो रहा है कि क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, इस पर्सन के साथ रहना चाहिए, इसका वेट करना चाहिए या मूव ऑन कर जाना चाहिए, क्योंकि आपको ऐसा रिलेशनशिप चाहिए नहीं। सो, मुझे यहाँ पे क्लियर आंसर, अ, मिल गया है, क्लियर, एकदम से क्लियर कि आपको यहाँ से मूव ऑन कर जाना चाहिए, इस पर्सन के ऊपर आपको ट्रस्ट नहीं करना चाहिए, ठीक है। फिज़िकल इंटीमेसी की अगर आपके पार्टनर को इतनी चाहत है तो ये पर्सन शादी करे और कमिटमेंट दे, आपको कमिटमेंट दे, शादी हो जाए उसके बाद ये सारी चीज़ें करे तो अच्छा लगता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे विदाउट मैरिज ये पर्सन अगर आपके साथ, आ, ये ऑफ़र करते हैं तो मुझे लगता है कि नो, आ, अगर शादी की डेट भी फिक्स हो जाए तो भी अगर आपके पार्टनर कहते हैं कि चलो अब तो ये कर सकते हैं, सो तो भी नहीं, ठीक है। आपको यहाँ से मूव ऑन हो जाना चाहिए। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि टाइम आपको लगेगा अपने पार्टनर को भूलने में, अपने पार्टनर को जो है थोड़ा सा लगेगा, आपको याद आएगी आपके पार्टनर की, आपके पार्टनर भी आएंगे आपकी लाइफ में, ठीक है। लेकिन ये जो इनकी चाहत है विदाउट मैरिज और फिज़िकल होना, सो मुझे जहाँ तक दिखता है कि नहीं करना चाहिए। यहाँ पे जो है ना आपको अपना रास्ता देखना चाहिए, क्योंकि आप काफ़ी टाइम से इंतज़ार कर रहे हो और इंतज़ार के बाद भी आपको कोई डिसीज़न नहीं मिल रहा है, कोई क्लैरिटी नहीं मिल रही है। सो आपको डिवाइन के थ्रू, एंजल्स के थ्रू ब्लेसिंग्स भी मिल रही हैं, आपको डिवाइन एंजल्स किसी ना किसी प्रकार से आपको गाइडेंस भी दे रहे हैं। हो सकता है कि मेरे थ्रू ही आपको सही रास्ता दिखाया जा रहा है कि आप लाइफ में आगे बढ़ो। इस पर्सन के ऊपर, अ, मतलब, अ, एकदम से ट्रस्ट मत करो, क्योंकि जो प्यार करते हैं, जो जिनकी फीलिंग्स रियल होती हैं, जो लोग, अ, रियली में प्रेम करते हैं, वो लोग शादी के बाद ये सब करना पसंद करते हैं, ठीक है। तो मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि आपको मूव ऑन कर जाना चाहिए, क्योंकि आपको इस रिश्ते में कुछ भी नहीं मिलेगा, कुछ भी नहीं, आपके हाथ कुछ भी नहीं आएगा, ठीक है, आफ्टर, अ, फिजिकल रिलेशन, ठीक है। सो आपको यहाँ से अपनी लाइफ के लिए चूज़ करना होगा, अपना करियर, अपनी फैमिली, ठीक है। तो यहाँ पे आप किसी और के साथ जा सकते हैं, किसी और को देख सकते हैं, बट इस पर्सन के ऊपर ट्रस्ट करना मुझे नहीं लगता है कि आपके लिए सही होगा, ठीक है। सो ओवरऑल रीडिंग में यही दिख रहा मुझे। आपको मैंने आपके लिए जो कार्ड्स बताए वो मैंने आपको बता दिए, बाकी आगे की आपकी मर्ज़ी है, आपकी लाइफ है, ठीक है। <clears throat> सो, ये है आपकी रीडिंग, आज की रीडिंग। I hope reading आपके साथ रेजोनेट की होगी। सो, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए। और, और अगर आप मुझसे पर्सनल tarot रीडिंग लेना चाहते हैं या tarot कार्ड रीडिंग करना सीखना चाहते हैं, tarot क्लासेस करना चाहते हैं जिसमें मैं आपको tarot रीडिंग कैसे करते हैं, tarot रीडिंग कहाँ से आया, tarot रीडिंग, tarot कार्ड्स कैसे हम जो है ख़रीदते हैं, कैसे हम जो है चूज़ करेंगे tarot कार्ड की ये हमारे लिए परफेक्ट है, ठीक है, वो सारी चीज़ें मैं आपको सिखाने वाली हूँ। tarot कार्ड को हम एनर्जाइज़ कैसे करेंगे, हमें क्या-क्या ख्याल रखना होता है, tarot कार्ड से हम अपना रिश्ता कैसे बनाएंगे, वो सारी चीज़ें जो हैं मैं आपको गाइड करूँगी। सो tarot रीडिंग में हम लोग बहुत कुछ जो है सीखने वाले हैं। और जो है आप लोग अगर कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं ज़रूर ज्वाइन कीजिए। पंद्रह तारीख से, पंद्रह अप्रैल से फिर से फिफ्टीन अप्रैल, ठीक है, फिफ्टीन अप्रैल से फिर से स्टार्ट हो रहा है हमारा दूसरा कोर्स, ठीक है, tarot क्लास का सेकेंड कोर्स हम जो है कर, करवा रहे हैं। सो अगर आप लोग इनरोल करना चाहते हैं फटाफट इनरोल कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि लाखों का जो कोर्स है वो हम आपको बहुत ही कम फ़ी में करवा रहे हैं, बहुत ही कम फ़ीस ले रहे हैं हम। उसके आगे मतलब आप जब tarot रीडिंग करने लगेंगे ना तो एक दिन की भी जो है ना वो अर्निंग नहीं होगी आपकी। मतलब एक होता है ना कि पूरे दिन काम किया और उतना भी अर्न ना कर पाए, वैसा नहीं होगा, ठीक है। तो काफ़ी अच्छी खासी जो है अर्निंग्स होने लगेंगी आपकी अगर आप एक tarot कार्ड रीडर अच्छे खासे बन जाते हैं, किसी की प्रिडिक्शन काफ़ी अच्छे खासे करते हैं। सो काफ़ी कुछ चीज़ें जो है ना मैं आपको सिखाऊंगी। सो I hope आप लोग जो है सीखने में इंटरेस्टेड होंगे और ज़रूर क्लास को ज्वाइन करेंगे। सो, चलिए फिर मिलते हैं आपसे फिर से किसी नई रीडिंग में, तब तक के लिए बाय बाय।